नमस्कार दोस्तों, मैं हूं DILIP. एक नज़र सरकार की तरफ, एक नज़र दुनिया की तरफ ध्यान में रखते हुए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं, जो कि आज की इस वीडियो का टॉपिक है INDIA VS BHARAT. और इस INDIA VS BHARAT में कौन कौन सी पॉलिटिकल बयानबाजी हो रही है और कौन कौन से लीडर क्या क्या कहे हैं, इन सारी वीडियो में यानी लास्ट तक हम आपको ए टू जेड जो भी इसकी न्यूज़ है रिलेटेड, ये सारी चीज़ें हम आपसे शेयर करने की कोशिश करेंगे। और आपका क्या ओपिनियन है BHARAT ये जो नाम चेंज किया जा रहा है, जैसे कि आपको यहाँ पर स्क्रीन पर दिख रहा होगा टाइम्स now के आर्टिकल में कि India to be a republic of Bharat, पहले होता था India to be a republic of India. तो मैं आपसे यही सारी चीज़ें डिस्कशन करने वाला हूं कि क्या क्या पॉलिटिकल बयानबाजी हो रही है। आपको बहुत सारी चीज़ें यहां पर Knowledgeable इंफॉर्मेशन मिलने वाली है अगर आप लास्ट तक वीडियो को देखते हैं। और मैं आपको बताऊंगा कि ये कॉन्सेप्ट जो है BHARAT, ये कहाँ से लिया गया है। तो मैं आपको दिखा दूं तो वेरियस आर्टिकल ने यहाँ पर पब्लिश किया है कि India links to be a Bharat name, यानी BHARAT नेम को चेंज किया जाएगा। और बहुत सारे जो ऐसे पॉलिटिकल बयानबाजी आ रहे हैं जो कि इनका मानना है कि आज ही नाम चेंज कर दिया गया। आज मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं जो कि है आज आपका नौ छः सितंबर, और अभी ये सारे जो पॉलिटिकल लीडर हैं इनको लग रहा है कि अभी नाम चेंज हो चुका है। लेकिन मैं आपको बता दूं तो ये स्पेशल सेशन होने वाला है, जो कि यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। स्पेशल सेशन आपका बीच में होगा अट्ठारह से लेकर इक्कीस के बीच में। और यहाँ पर जो भी कंक्लूजन, जैसे आपने सुना होगा वन नेशन वन इलेक्शन, ये सारी चीज़ें इस स्पेशल सेशन में ही डिस्कशन की जाने वाली है। तो यहाँ पर आपको मैं न्यूज़ जैसे दिखाना चाहूँगा, ये आपका news।
India likely to be renamed Bharat. We're given to understand that the government is likely to bring fresh resolution to rename India as Bharat, and this fresh resolution is likely to be brought in the special session. Pranesh continues to be with us. Like you were saying, this is indeed a massive news break, India to be renamed Bharat.
This is the news break I was talking about, Swati. We have it from the top sources, and they have indicated that uh, this is something that tops the government agenda come the special session of the parliament beginning the eighteenth of September. Remember the five sitting uh, of the
all right, अब हम डिस्कशन करते हैं पॉलिटिकल बयानबाजी के बारे में। तो जैसा कि आप सभी को पता होगा कि G20 Summit हमारे प्यारे BHARAT में होने वाला है, जो कि नौ से लेकर दस सितंबर के बीच में। और ये जो प्रेसिडेंट ऑफ BHARAT आपको दिख रहा है, ये मैं आपको कहानी बता दूं तो यहाँ पर जो हमारी प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू है, इन्होंने इन्विटेशन दिया वेरियस कंट्री के, जैसे कि प्राइम मिनिस्टर होंगे या फिर प्रेसिडेंट। तो यहाँ पर इन्होंने president of Bharat, the president of Bharat नाम लेकर इन्विटेशन लेटर भेजा, जो कि डिनर को नौ से लेकर दस के सितंबर के बीच में प्रेसिडेंट विजिट करने वाले हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं तो वेरियस BJP लीडर, जैसे कि यहाँ पर आपको दिख रहा होगा union minister of state for electronics and I T Rajeev Chandrasekhar, ये BJP लीडर्स हैं। और इनका कहना है कि आखिरकार हमारा जो प्यारा BHARAT है वो जब कॉन्स्टिट्यूशन में ही मेंशन है तो कांग्रेस को क्यों इससे दिक्कत हो रही है? आपका आर्टिकल वन हमारा कॉन्स्टिट्यूशन कहता है India that is Bharat shall be a union of state, तो कांग्रेस को इससे क्या दिक्कत है? अब चलिए यहाँ पर हमने देख लिया कि कैसे कैसे हिमंत बिस्वा भी हैं, ये भी काफ़ी सपोर्ट में आए हुए हैं, जैसे कि और आ, आपका कांग्रेस जो अपोजिशन लीडर है उसके बारे में मैं डिस्कशन करना चाहूँगा आपसे।
आ रहे हैं, ऐसी उड़ती उड़ती हवा सुनी है। ऐसा क्यों किया जा रहा है, ऐसा कहा जा रहा है, इसलिए किया जा रहा है क्योंकि INDIA नाम का कई सारी पार्टियों का एक अलायंस बना है जिसका नाम INDIA है। तो अगर किसी पार्टियों का अलायंस INDIA बन जाता है तो वो देश का नाम बदल देंगे। देश तो एक सौ चालीस करोड़ लोगों का है, किसी एक पार्टी का देश थोड़ी है। कल मान लीजिए इस INDIA अलायंस ने अपना नाम बदल के BHARAT रख लिया, तो फिर BHARAT भी बदल देंगे। फिर क्या BHARAT का नाम BJP रखेंगे या BHARAT का नाम फिर क्या रखेंगे? मान लो INDIA अलायंस ने कल एक मीटिंग करके अपना नाम INDIA से बदल के BHARAT रख लिया, तो क्या ये फिर BHARAT का नाम BHARAT बदल देंगे? ये क्या मजाक है? देश।
तो ऑल राइट, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, इनका ये कहना है कि अगर एक पार्टी क्या INDIA अगर नाम रख लेती है तो क्या BJP सरकार INDIA नाम ही चेंज कर देगी और BHARAT नाम रख लेगी? और यहाँ पर इनका कहना ये है कि एक पॉलिटिकल पार्टी यानी अपोजिशन पार्टी जब INDIA नाम रख ले रही है, इससे मोदी सरकार एकदम डर गई है। तो यहाँ पर एक तरीके से ये जोक के फॉर्म में कहे हैं, जैसा कि आप यहाँ पर इनके पॉलिटिकल बयानबाजी देख सकते हैं। और यहाँ पर कहे हैं कि एक पॉलिटिकल पार्टी की कोई देश नहीं है, ये एक सौ चालीस करोड़ लोगों की देश है। तो ऑल राइट, अभी तक जो आपने देखा वो पॉलिटिकल बयानबाजी इसी पेपर को लेकर हो रहा है, जो कि यहाँ पर आपको दिख रहा होगा the president of Bharat. पहले यहाँ पर होता था the president of India, जो कि यहाँ पर इन्विटेशन दिया गया है various prime minister and president को सैटरडे को, जो कि डिनर के लिए सितंबर नौ दो हज़ार तेईस को लेकर, जो कि यहाँ पर मैंने आपको पॉलिटिकल बयानबाजी करते हुए दिखाया। और यहाँ पर मैंने आपका आर्टिकल वन का भी मेंशन किया, जो कि कहता है INDIA that is Bharat. और यहीं पर सारी पॉलिटिकल बयानबाजी कह रहे हैं कि जब कॉन्स्टिट्यूशन में ही मेंशन है तो BHARAT नाम चेंज करने में क्या आपत्ति है किसी को। लेकिन मैं यहाँ पर आपसे मेंशन करना चाहूँगा AMRITKAL, जो MODIJI जाहिर सी बात है इसको इम्फेसिस करते हैं AMRITKAL को। ये AMRITKAL क्या रिप्रेजेंट करता है, तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कॉलोनियल राज। ये जो कॉलोनियल माइंडसेट है, कॉलोनियल राज है, ब्रिटिश के द्वारा अपने दिमाग में, भारतवासियों के दिमाग में जो ठूसा गया है, इन्हीं सारी चीज़ों को जो स्लेवरी को लेकर ये BJP का परसेप्शन है कि इन सारी चीज़ों को जो स्लेवरी है, कॉलोनियल माइंडसेट है, इसको पूरी तरीके से जड़ से हटाने की। लेकिन इतना भी ना हो कि पूरी तरीके से INDIA से हम BHARAT शिफ्ट हो जाए, जो कि हमारी जो ये ब्रांड है, आइडेंटिटी है, हमने INDIA गेन किया हुआ है इतनी सदियों से, इतनी हजारों वर्षों से, एक न हो कि कुछ ही टाइम में पूरी तरीके से BHARAT के नाम से लेकर अपना जो इतिहास है INDIA को लेकर ये पूरी तरीके से चेंज हो जाए। तो मैं आपको बताऊंगा कि INDIA का कॉन्सेप्ट, BHARAT का कॉन्सेप्ट कहाँ से आया। अब ये हजारों साल पहले से क्यों आना शुरू हो रहा है। तो आपको मैं बता दूं कि जो अपना प्यारा BHARAT है, इस तो आपको यहाँ पर मैप में दिख रहा होगा चारों तरीके से अपना प्यारा BHARAT समुद्र से घिरा हुआ है। तो किसी तरीके से जो सीवेज की एक्सेस है, पूरी तरीके से एक्सेस है कि कोई भी फॉरेनर अपने BHARAT में आकर कोई भी शिक्षा ग्रहण कर सकता है, यानी किसी भी प्रकार का। तो ये एक तरीके से BHARAT को लाइट ऑफ नॉलेज की तरीके से देखा जाता था। और मैं आपको बता दूं तो ये जो डेलीगेट्स हैं अपने नौ से दस सितंबर के बीच में आने वाले हैं। और मैं आपसे बात कर रहा था कि ऐसा ना हो कि INDIA को पूरी तरीके से BHARAT में शिफ्ट कर दिया जाए, ऐसे बहुत सारी पॉलिटिकल बयानबाजी चल रही है। और जो कि हमारा सिविलाइजेशन भी यहीं पर हुआ था, जो कि सिंधु घाटी, जैसे कि यहाँ पर आपको दिख रहा होगा सिंधु घाटी में हमारा सिविलाइजेशन हुआ। तो यहाँ पर जो हमारी सदियों से काफ़ी अभी भी जो चाइना के यहाँ पे लोग हैं वो अभी भी हिंदू कहते हैं जी कि क्या आप हिंदू से आए। वेरियस ब्लॉग में आप देखिएगा कि INDIA को हिंदू के चाइना के लोग जान देंगे। और यहाँ पर जो हमारा सिविलाइजेशन हुआ सिंधु घाटी से लेकर ये थाउजेंड साल पहले से भी इसको हम प्यारा BHARAT, इसी को जो एंशियंट हमारा नाम है INDIA का नाम प्यारा BHARAT, इसको हम रेफरेंस यानी आगे लेकर चल रहे हैं। तो मैं आपको बताऊँगा कि ये जो प्यारा BHARAT अपना नाम है कहाँ से आया। तो जो आपको ऋग्वेद है यानी आपने महाभारत देखा होगा, उस महाभारत में दो कैरेक्टर हैं जो कि दुष्यंत एंड शकुंतला, इनके बेटे रहते हैं जो कि कौरव एंड पांडवा, इनके बीच में लड़ाई होती है, जैसे कि आपने महाभारत में देखा होगा। ये सारी चीज़ें फैक्टर दर्शाता है कि इन्हीं कौरव और पांडवों को लेकर BHARAT का जन्म हुआ। और मैं यहाँ पर जो रेफरेंस आपको देना चाहूँगा the religions of India, जो कि यहाँ पर रोशन दलाल ने मेंशन किया हुआ है, अपने हिस्टोरियंस हैं ये अपने बुक में। और जैसा कि ब्रदर ऑफ राम और लक्ष्मण की कहानी देखोगे उसमें भी मेंशन है। और जैसे कि आदित्यनाथ एंड ऋषभ बाबा, ये जो कि हमारे पहले जैन तीर्थंकर थे, इनके भी, भी बुक में मेंशन है जैन वाले के, और the author of Natyashastra. और यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि अपना जो प्यारा BHARAT है वो राजा महाराजाओं का देश था, तो इसे किंग ऑफ BHARAT भी कहते थे। और यहाँ पर जैसे कि भारतवर्ष का मैंने बताया कि यहाँ पर जो भी लोग आते थे वो शिक्षा के लिए आते थे, नॉलेज के लिए आते थे, या फिर योगा, ऐसे बहुत सारी चीज़ें थी अपने प्यारे BHARAT में जो कि पूरे विदेशियों को मिलता था। और यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको रेफरेंसेस बता दिए कि इसका कहाँ से लिंक है और कैसे है। अब हम जैसे कि यहाँ पर कुछ संस्कृत के श्लोक लिखे हुए हैं, हालांकि आप पढ़ सकते हैं। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप BHARAT में घूमते हैं अब तो यहाँ पर आपको लेकर पहाड़ी से लेकर समुद्र से लेकर खाई से लेकर या फिर रेगिस्तान से लेकर हर चीज़ आप देख लेंगे। एक जो आप पूरा देश घूमेंगे, अगर आप सही तरीके से अपने BHARAT को घूम लेते हैं तो पूरी तरीके से आप समझिए कि पूरी देश की भ्रमण हो गई। और यहाँ पर आप देख सकते हैं seven main chain of mountains, यहाँ पर Bharat are Mahendragiri and Malaya Sahya and Sukitimata and Riksha and Vindhya range and Parit. यहाँ पर ये जो माउंटेन रिप्रेजेंट करता है कि पूरी तरीके से पीस और हरियाली को रिप्रेजेंट करता है, जो कि एंशिएंट्स के अगर हम जोड़ कर देखें तो। यहाँ पर मैंने आपको INDIA VS BHARAT जो कि केजरीवाल और BJP के बीच में संबंध दिखाया, कैसे पॉलिटिकल बयानबाजी चल रही है, यही सारी चीज़ें मैं मेंशन किया था स्टार्टिंग के वीडियो में ही। और मैं आपसे अब सारी चीज़ें इन्फॉर्मेशन शेयर कर दिया। अगर आप हमारे वीडियो पर यानी हमारे चैनल को नए हैं और हमारे वीडियो को देख रहे हैं तो लाइक कीजिएगा, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा।